बढ़ते हैं आगे बिहार में नौकरी और रोजगार की बहार आने वाली है बिहार की मुख्य मंतर नितीश कुमार ने मिशन मोड में साथ निश्य पाटू की लक्ष को पूरा करने के लिए दिकारियों को एहम नर्देश जारी कर दिये हैं एक साल में करीब साड़े चार लाख नौकरी और ग्यारा लाख रोजगार दिये जाने का लक्ष नितीश कुमार ने अफसरों को मिशन मोड में काम करने के नितीश दिये हैं साथ निश्य पार्टू के तहट लाखों लोगों को नौकरी दी जाएगी सरकार का लक्ष दस लाख सरकारी नौकरी के साथ ही दस लाख रोजगार देने का भी है आप तक पांच लाख सोलह हजार नौकरी दी जा चुकी है 1,99,000 नौकरी के लिए प्रक्रिया पूरी भी कर ली गई है सरकार ने अगले तीन महिने में न्युक्ति पत्र देनी का लक्ष रखा है 2,11,000 न्युक्ति की प्रक्रिया लगातार जारी है स्वित्य वर्ष यानी 2024-25 के लिए 11,00,000 से ज्यादा रोजगार देनी का लक्ष सरकार की ओर से रखा गया है ब्यार में बंपर विकिन से 7 निश्य पार्टू के तहत निकाली जाएगी अगले तीन वहिनों में करी 2,00,000 लोगों को सरकारी न्युक्ति पत्र देने का लक्ष रखा गया है इसके लिए सभी विभागा ध्यक्षों को नर्देश भी सरकार ने जारी कर दिये हैं इसके साथ ही मुख्यमंत्र नितेश कमारने परिक्षा में धांदली और पेपर लेक को लेकर भी विधान सभा के अगले सत्र में सक्त कानून लाए जाने की बात कही है वियार में नौक्ष की बाहर को लेकर सियासत भी जारी है सरकारी नौकरी देने के अपने वादे पूरी करने को लेकर सरकार बेहत गंभीर है सत्ता बक्ष जहां सरकार की यूजना को जमीन पर उतारने के लिए उत्साहित है तो वही विपक्ष नौकरी को लेकर अपनी क्रेडिट ले रहा है पिहार के अंडिये सरकार मिसन मोड में 24-25 तक 11 लाख नौकरिया देगी साथ निश्चे पाट टूप के माधेम से 10 लाख रोजगार देने के गुस्णा की गई थी जिसमें से 5 लाख 16 लाख नौकरिया दे दी गई है और 1 लाख 99 लाख पदो पर प्रकिरिया धीन है जो कि मान्य मुख मंत्री स्री नितिश कुमार जी ने साथ निर्देश दिये हैं कि तीन महिने के अंदर निक्तिया पत्र बाटने के लिए 10 लाख से ज्यादा नौकरिया देने की बात आज मुख मंत्री जी ने की है लेकिन ये सिर्फ जुम्लाबादी है ये उसी तरह से भर्म किराज निति है जिस तरह से भातियंता पाटी ने केंदर की सत्ता में आने से पहले वादा किया था कि हर साल हम दो कड़ो नौकरिया देंगे बिहार में नौकरी रोजगार का मुद्दा काफी एहम रहा है युवाओं को नौकरी चाहिए विभागों के खाली बड़े बड़ों को भरने की मांग लगातार की जाती रही है नितीश कुमार ने अपने शाष्टन काल में साथ निश्रे पार्टू के तहती नौकरी देने का वदा निभाते आए है और ऐसे में मुख्यमंत्री के ताजा नर्देशों के बाद बिहार में एक बार फिर बंपर बहाले और नौकरी की उम्मी जगी है निउजीजिन के लिए पटना से शलिंद्र और संजे कुमार की रिपोर्ट और रुजगार पर नितीश के मिशन मोड को आप भी समझ लीजे बेहार में बहुत बड़े प्यमाने पर बहाले की तयारी सरकार कर रही है खाली पड़े तमाम पदों को लेकर बहाली निकालनी की प्रक्रिया शुरू की जा रही है और इसी के लिए ब्योरा भी जुटाया जा रहा है सभी विभाक के प्रमुक से रिक्तियों की सूची मांगी गई है और अब तक 4,22,976 रिक्त पदों का ब्योरा मिल जुका है ब्यार में कररत बलों की संख्या है 11,55,951 सुखरत बलों की संख्या है 16,26,927 साल 2024 के अंतक खाली पड़े पदों पर बहली का लक्ष विभाक फीजवाईज अलग-अलग पदों के लिए निकालेगी वेकिनसी और सबसे ज्यादा सिक्षा विभाक में 2,17,591 खाली पदों को भरा जाएगा स्वास्त विभाक में 65,734 पदों को भरा जाएगा ग्रे विभाग में 41,414 पद खाली हैं उन्हें भरने की प्रक्रिया लगातार जारी हैं ग्रामण विकास विभाक की बात कर लें तो 11,784 पद खाली उड़जा विभाग में 5,563 पद खाली जल संसाधन विभाग में 13,712 पद परिवाहन विभाग में 7,531 पद राजस विवम भूमी सुधार विभाग में 15,214 पद खाली श्रम संसाधन विभाग में 5,049 पद खाली लगु जल संसाधन विभाग में 7,548 पद खाली समाच कल्यान विभाग में 10,844 पद खाली वहीं भवन निर्मान विभाग की बात कर ले तो 3,888 पद अभी खाली है यानि कि इन तमाम पदों को भरने की प्रक्रिया अभी से जारी है और ये कहना गलत नहीं होगा कि बहार में इस वक्त नौकरियों की बहार है